हुआ है वही हो रहा है बहुत तेज बारिश हो रही है जियां पर मैं तो छाते में खड़ा हूँ है वेलकम बेक टो मैंने अधर ब्लॉक्स तो गाइस आज है 17 ओक्टोवर 2023 और गाइस बात करें आज और भी कि तो अभी फिलाल मेरा ब्रेकफास्स हो चुका है और साती साथ ज अभी वह कमरे के काम पर लग चुके हैं इंट की चिनाइव वगरा कर रहे हैं तो उसे भी मैं आपको दिखाता हूँ लेकिन उससे पहले आपको अगल बगल का मौसम में दिखा देता हूं जरह तो गैस आप देख सकते हैं आज भी मौसम कल की तरह हो रहा है बादल है कहीं गाउन के मौसम की कोई भी ओन्याराइटी नहीं होती है कि वह कब बिज़च जाए और कब बढूसम साही रहेगा एसे ही रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं कि इससे मिस्त Спारी अपने काम पर लग यह कर भी में होगी लेकिन अगर वारिश होगी तो फिर सेल्की तरह उन्हें क काम रोकना पड़ेगा फिर मौसम साफ होने का उनको फिर से बीट करना पड़ेगा तो अब आपको दिखाता हूं मैं में अपने काम करने देते हैं यह दिखा तो मैं आपको यह देखिए और इंड किचिन अभी जारी है तो इनको अपना काम करने देते हैं यह देखो जिसका डर था वही हो रहा है हाला कि बारिश अभी हलकी हो रही है लेकिन धूप भी लग रही है दूप और बारिश दोनों एक साथ हो रहे हैं यहां पर लेकिन गाइस मिस्त्री लोग अपने काम पर लगे हैं क्योंकि जब बहुत जादा जोर से बारिश होगी खड़ा रहा यहां पर तो बेगी जाओंगा थोड़ी दीर में तो इसलिए इच्छत के नीचे बैठ जाते हैं आराम से और कमरे का जो चिनाएक काम चल दा उसे देखते हैं चलो गाइस अभी आप देख सकते हैं यहां पर मौसम फिर से साफ हो चुका है और मिस्त्री लोग भी अपने काम पर लगे हैं यह देख सकते हैं आप और मैं तो इहीं पर बैटा हूं साइड में चलो उनको काम करने देते हैं तो गाइस अभी मिस्त्री लोग पर काम कर रहे हैं और मम्मी लोग अलवाडे में हैं अलू लगा रहे हैं चलो दिखा तो मैं आपको वहां के नजारे हैं ने अब हम पहुंच चुके हैं अलवाड़ा में और यहां मम्मी और चाची लोग अलू लगा रहे हैं तो चलो देखते हैं कैसे कैसे लगा रहे हैं कर दो कि अ कर दो कर दो झाल झाल तो गाइज अभी चलते हैं यहां से घर की तरफ क्योंकि काम लगवग फोड़ देरे और करना है इन्होंने फिर उसके बाद काम हो जागे हैं का खतम अब थोड़ा मिसर के पास चलते हैं देखते हैं काम कितना हुआ है तो गैज आई पहुंच चुके अपने ने वाले कमरे की जाएगी यह तो पाइप लाइन है पानी की इसको तो शिफ्ट करेंगे और यहां पर इन तेनों टंकियों के बीच में हमारे टंके लगेगी लेकिन अभी इसका यूज है क्योंकि कमरे की चाथ डालने के लिए बहुत जादा पानी की ज़रूत पड़ेगी इसको यहीं पर बाद में इसको पर शिफ्ट कर देंगे बाकी काम तब इतने हुआ है और यह चौकट आज ही पड़ा यह वाला यह तो पहले का लगा रखाई हैं और गाईज मिस्तरी अप जा चुके अपने घर क्योंकि करीब करीब एक बच गये हैं और लंच पगरा करेंगे और शाम के ट से थे थोड़े देर में फ्यूब मोमेंस लएटर तो फिल्ला लंच करने का टाइम हो चुका है तो चलते है किचन में और लंच करते हैμ चलोज्य धली लग चुकी है और चावल और और बड़ा चलगे की दाल बनाई है चलो लंच करते हैं पाम-पटत जिस तरह का सुबह हुआ शुका है मौसम अभी करीब-करीब पांच बज्रे और मौसम आप देख सकते हैं फिर से बारिश का हो गया है तो पहाड़ों को मसम ऐसी है बाई कभी बारिश हो सकती है और कभी भी मौसम एकदम से साफ हो सकते हैं और गाइस मिस्ट्री लोग करीब-करीब दो बज़ी आ चुके थे तो वह तो अपना काम कंटिन्यू करी रहे हैं तो फिलाल वहीं पर बैठ से के मिल्डिस दुके रहे हैं तो फिलाल वहीं पर बैठ से पेरा हैं तुके रहे हैं? तो गाइस जिसका डर था वही हो रहा है बहुत तेज बारिश हो रही है जिहां पर मैं तो छाते में खड़ा हूँ क्या कर सकते बाइस मिस्तरी लोग भी चलेगे लेकिन काम फिलाल होल्ड पे है और श्रिचेकल काम इस्टाट हो जाएगा और गाइस लाइट भी जा चुकी है तो फॉन पर चार्ज कम है यह से लिए आज के इस ब्लॉग को यही पारिट करता हूँ आएओ आपको आज को चोटो सा ब्लॉग पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे रहा चैनल पर नहीं था चैनल का सब्सक्राब कर देना मिलत यह वीडियो